घोसी विधानसभा में कल उपचुनाव के लिए वोट डाले गए और अब आठ तारीख को वहाँ का रिजल्ट आना है। नाक लगी हुई है दांव पर, चाहे वो एनडीए हो चाहे वो इंडिया गठबंधन हो। मेरे साथ Samajwadi party के विधायक Atul Pradhan हैं। दावे तो बहुत सारे हो गए, वोट भी पड़ गए, रिजल्ट क्या होंगे विधायक जी?
देखिए, संभवतः ये लगता है अगर ईमानदारी से थोड़ा भी पोलिंग रहा होगा, अगर जिस तरीके से वहाँ से खबरें हैं, उनचास परसेंट कुल वहाँ पर पोलिंग हुआ है, उनचास पचास के लगभग हुआ है। लेकिन आप देखिए लोकतंत्र में जहाँ बड़ा प्रचार प्रसार किया जाता है कि वोटें ज़्यादा डलें, मतदान ज़्यादा करिए, एडवर्टाइजमेंट होते हैं, अखबारों में ऐड छपते हैं, अधिकारी लोग लोगों को समझाते हैं कि वोट डालने जाइए। दूसरी तरफ इन्हीं के लोग, शासन प्रशासन में बैठे हुए लोग इन इस मनसा में थे कि पोलिंग ज़्यादा ना हो, और पोलिंग परसेंटेज किसका कम करना था? विपक्ष के लोगों का, Samajwadi party इंडिया के गठबंधन का कम करना था। लेकिन उसके बाद भी सुधाकर सिंह जी, हमें उम्मीद ऐसी है कि जो जनता का आशीर्वाद वहाँ पर मिला Samajwadi party के साथ साथ गठबंधन के साथियों को, सुधाकर सिंह विशेष रूप से, चूँकि वो पहले जब उपचुनाव हुआ था, जब ये चौहान साहब हमारी पार्टी में बाईस का चुनाव लड़े, इससे पहले उपचुनाव हुआ था, मात्र ढाई सौ वोटों से चुनाव हारे थे और उस क्षेत्र में उनकी ख्याति बढ़ी है। और मुझे संभवतः ये लगता है कि Samajwadi party वहाँ पे निश्चित रूप से चुनाव जीतने जा रही है। इन लोगों के मन में बैलेट को बुलेट के दम पर, सरकार के दम पर कब्जा करने की इनकी मंशा है, लेकिन जनता सब देख रही है। आने वाले समय पर इन लोगों को सबक सिखाने का काम जनता करेगी।
ये बताइए कि वहाँ पर इस तरह के आरोप लगे कि जैसा चुनाव रामपुर में हुआ, जिस तरीके से Samajwadi party के प्रत्याशी वहाँ हराए गए, इसी तरह वोटरों को वहाँ भी रोका गया।
देखिए, उस तरीके से आ, मैं समझता हूँ रामपुर में ज़्यादा था, लेकिन यहाँ पर भी हुआ है इस तरीके से। और अगर यहाँ पर कोई कारण अगर हो सकता है किसी चीज़ का, तो प्रशासनिक मशीनरी के अंतर्गत जो चुनाव हुआ है, जो ताकत के बल पर, मशीनरी के बल पर वोटों को छीना गया, उसके आधार पर हो सकता है, अन्यथा वहाँ पर बम्पर वोटों से Samajwadi party के सुधाकर सिंह जीतने जा रहे।
दावा तो बहुत सारे हैं कि सुधाकर सिंह वहाँ जीत रहे हैं, लेकिन पैंतीस पैंतीस मंत्री, डिप्टी चीफ मिनिस्टर दोनों और उसके बाद खुद चीफ मिनिस्टर।
देखिए, ऐसी स्थिति बना दी है इन्होंने चुनाव में, सारा काम काज छोड़कर मंत्री लोग गली गली मोहल्ले मोहल्ले घूमे, कहीं खेत के क्यार में घुसे हुए हैं, कहीं धान में घुसे हुए हैं, कहीं आप देख रहे थे स्कूलों में जा रहे हैं, कहीं चाय की दुकान पर जा रहे हैं। और जैसे ही निकलते थे मंत्री, पीछे से वहाँ के लोग कहते थे कि एक वोट इनको देने वाले नहीं है, इनके समर्थन में कोई नहीं है। और मुझे संभवतः ये लगता है कि हम सारे विपक्ष के लोगों को भी मिलकर ये कोशिश करनी पड़ेगी कि कैसे ज़मीनी हकीकत को समझते हुए हम इनसे लड़ाई लड़ें।
अब विधायक जी, नाम जो है भारत का, जो अंग्रेजी में इंडिया बोलते थे, अब उसका प्रचलन ख़त्म कर रही है सरकार।
देखिए, ये डर गई है इंडिया गठबंधन से।
आप बताइए मोदी जी के कितने भाषण आपने सुने होंगे? उन सब भाषणों में मोदी जी इंडिया का जिक्र करते हैं, इंडिया नाम लेते हैं, भारत है ही नाम, साथ साथ लोग हिंदुस्तान भी बोलते हैं। और आ, मैं समझता हूँ कि आप बताइए कौन सी सर्विस ऐसी है, कौन सा इंस्टीट्यूट पुराना ऐसा, आईआईएम को देख लीजिए, आप आईआईटी को देख लीजिए, आप आईपीएस को देख लीजिए, इंडियन पुलिस सर्विस, आई आप आई आई I F S को देख लीजिए, आप आई एस को देख लीजिए, और इसके अलावा तमाम ऐसे इंस्टीट्यूट हैं हिंदुस्तान में। कैसे सारे नाम बदलेंगे और क्या क्या बदलेंगे बताइए? क्या चेहरे बदल देंगे लोगों, क्या सोच बदल देंगे लोगों की? अभी भी कई जिलों के नाम तो सरकारें बदल देती हैं, लेकिन नाम वो लगातार वही बोला जाता है। आप बताइए किसी मोहल्ले में जो पुराने मोहल्ले हैं जिसका कोई नाम पड़ा हुआ हो, आप कुछ भी पत्थर पे लिख दीजिए, उसी नाम से उस मोहल्ले को लोग जानते हैं।
तो आप ये मान के चल रहे हैं कि ये गठबंधन का नाम जो इंडिया रखा उसकी वजह से
ये हाँ, ये बहुत परेशान हैं, ये कोशिश ये कर रहे हैं कि बार बार जो देश के नाम पर, जैसे इंडिया के नाम से आदमी गौरवान्वित फील करता है, लोगों के मन में ये भाव आता है, मन में सोच ये आती है कि भाई जो है हम देश के लिए कोई काम कर रहे हैं, देश के लिए नाम बोल रहे हैं। इससे घबराना किस चीज़ का? आपने अपना काम किया, अपना काम बताइए।
तो अब ये माना जाए कि आने वाले दिनों में तो गली मोहल्ले के भी नाम बदले जाएंगे, बहुत सारे ऐसे नाम हैं और इसके अलावा संस्थान के अलावा बहुत सारे चैनल्स के भी नाम इंडिया के नाम से हैं।
मान लीजिए कल को सरकार बदले, दूसरी आए, हमेशा तो किसी की सरकार रहती नहीं है। कल जैसे सरकार बदलेगी या बदलती रहती है, हमेशा तो कोई किसी की सरकार रहती नहीं है लोकतंत्र में। तो सोचिए कितने लोगों के नाम बदले जाएंगे फिर, क्या इनके नाम नहीं बदले जाएंगे? कौन रहेगा इनका नाम लेवा देवा? ये इनकी सोच इस तरह की है। हमारा एक कहना है कि लोकतंत्र में आप आ, उन परंपराओं को मत तोड़िए जो लोकतंत्र में पड़ी हुई हैं। एक दूसरे का सम्मान करना।
तो ये माना जाए अब जो केंद्र सरकार की योजनाएं हैं उनके नाम भी जिनमें इंडिया आ रहा है वो नहीं लिए जाएंगे।
अब सरकार की योजनाएं तो सैकड़ों चलती हैं, पता नहीं कितनी ज़मीन पर उतरती हैं, कितनी फेल हो जाती हैं, कोई इनसे पूछ के देखे। तो हमारा तो अपना यही कहना है कि गरीब की सोचिए, महंगाई की मार है इस समय लोगों पर, परेशानी दिक्कतें हैं। 110 महीने की सरकार इनकी हो गई, अब जाकर गैस के 200 रुपये इन्होंने घटाए हैं। हम इनसे पूछना चाहते हैं कि और आने वाले समय पर नौकरियों के लिए आप क्या कर रहे हैं, जो परेशानी दिक्कतें हैं उसके लिए आप क्या कर रहे हैं। तो बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिन इश्यूज़ पर इनको बोलना चाहिए, काम करना चाहिए, और हम लोग इसी चीज़ पर हैं कि हम लोग आने वाले समय पर फिर लड़ेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो ये थे Atul Pradhan, Samajwadi party के फायर ब्रांड नेता, जिनका कहना है कि गठबंधन से डर गई है सरकार और इसलिए अब इंडिया को भारत लिखा जा रहा है। कैमरा सहयोगी सानू के साथ में नरेंद्र, Bharat Samachar, मेरठ।